नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं Cwb Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080, आज कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि और दिन सोमवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 20 नवंबर सन 2023। आइए सबसे पहले बढ़ते हैं दिन भर की सुर्खियों की तरफ। दिल्ली NCR की आबो हवा में सुधार के बाद स्कूल खोलने का आदेश जारी, GRAP 4 की पाबंदियां भी हटी। इंडियन एयरफोर्स में आई भर्ती, बारहवीं पास युवा करे आवेदन, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा के सोनीपत में तैयार होगी सबसे आधुनिक वंदे भारत स्लीपर ट्रेन, हवाई जहाज की तर्ज पर मिलेगी हाईटेक सुविधाएं। हरियाणा एसएससी लेकर नौ ग्रुपों की लिखित परीक्षा करवाने की अनुमति, हाईकोर्ट में दायर की जाएगी अर्जी। दक्षिण हरियाणा के महेंद्रगढ़ में अहीर रेजिमेंट गठन को लेकर हुई बैठक, 26 नवंबर को दिल्ली में होगी महारैली। हरियाणा में गेहूं की खेती के साथ कीजिए पॉपुलर की खेती, प्रति एकड़ मिलेगी दो हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि, बताएंगे पूरी अपडेट। चरखी दादरी में पूर्व मंत्री सतपाल सांगवान ने छोड़ी जजपा, कार्यकर्ता सम्मेलन में किया शक्ति प्रदर्शन, बोले जेजेपी धोखेबाज, जनता की रायशुमारी से अगला होगा फैसला। ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार जीता वनडे वर्ल्ड कप, final में भारत को छह विकेट से हराया, Kohli player of the tournament. Bharat Australia match में टूटा व्यूअरशिप का रिकॉर्ड, 5.9 करोड़ से ज्यादा लोगों ने ओटीटी पर देखा क्रिकेट वर्ल्ड कप का फाइनल मुकाबला। आईपीसी में मौत की सजा बरकरार रखेगी केंद्र सरकार, देशद्रोह, आतंकवाद और जघन्य अपराध रेस्ट कैटेगरी में शामिल। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में भाजपा जजपा गठबंधन टूटने की अटकलों के बीच अब जननायक जनता पार्टी यानी जजपा ने साफ कर दिया है कि वह विधानसभा चुनाव अकेले लड़ेगी। विधानसभा चुनाव को लेकर जजपा ने नया पोस्टर भी लॉन्च कर दिया है। पोस्टर में लिखा है कि अब की बार हरियाणा की पुकार, देवीलाल के सपनों की सरकार। इससे पहले प्रदेश में भाजपा के हरियाणा प्रभारी और अन्य नेताओं के द्वारा भी जजपा को लेकर तल्ख बयान दिए जा चुके हैं। हालांकि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ कहते हैं कि यह चुनावी गठबंधन नहीं है, बल्कि सरकार चलाने के लिए गठबंधन है। वहीं भाजपा के यही नेता चौधरी बीरेंद्र सिंह भी लगातार जजपा को लेकर तीखे बयान देते रहे हैं। राजस्थान में भाजपा के साथ गठबंधन नहीं होने के चलते जजपा ने अकेले ही अपने उम्मीदवार मैदान में उतारे। ऐसे में साफ हो गया है कि हरियाणा में भी अब जजपा और भाजपा अकेले दम पर मैदान में उतरेंगे। पहले लोकसभा चुनाव होने हैं और इसके बाद विधानसभा चुनाव होंगे, लेकिन जजपा नेताओं का अधिक फोकस लोकसभा के बजाय विधानसभा चुनाव पर है। जो भी युवा भारतीय सेना में जाना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। भारतीय वायुसेना की तरफ से कॉमन एडमिशन टेस्ट यानी AFCAT एक ओब्लिक दो हजार चौबीस बैच कोर्स के लिए भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वे भारतीय वायुसेना की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की शुरू तिथि की बात करें तो एक दिसंबर दो हजार तेईस है। वहीं आवेदन करने की आखिरी तारीख तीस दिसंबर दो हजार तेईस रहेगी। फ्लाइंग ब्रांच के पदों के लिए उम्मीदवार मैथ और फिजिक्स विषय सहित पचास परसेंट अंकों के साथ बारहवीं पास होने चाहिए तथा साठ परसेंट अंकों के साथ ग्रेजुएशन पास होने चाहिए। ग्राउंड ड्यूटी यानी टेक्निकल के पदों के लिए उम्मीदवार मैथ और फिजिक्स विषय सहित 50 परसेंट अंकों के साथ बारहवीं पास होने चाहिए तथा 60 परसेंट अंकों सहित बीटेक पास होने चाहिए। वहीं ग्राउंड ड्यूटी यानी नॉन टेक्निकल के पदों के लिए उम्मीदवार किसी भी क्षेत्र में ग्रेजुएशन पास होने चाहिए। सभी वर्गों के उम्मीदवारों को आवेदन शुल्क के रूप में ढाई सौ रुपए आवेदन शुल्क देना होगा। न्यूनतम आयु 20 वर्ष और अधिकतम आयु 24 वर्ष फ्लाइंग ब्रांच के लिए व 26 वर्ष ग्राउंड ड्यूटी के लिए होगी। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। हरियाणा के पूर्व कैबिनेट मंत्री और जजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे सतपाल सांगवान ने रविवार को कार्यकर्ता सम्मेलन के बहाने शक्ति प्रदर्शन किया। उन्होंने जजपा छोड़कर कांग्रेस या फिर भाजपा में जाने के संकेत भी दिए हैं। किस पार्टी को ज्वाइन करें, इसका फैसला उन्होंने जनता पर छोड़ दिया है। पूर्व मंत्री ने जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी को अलविदा कहा, वहीं पार्टी को धोखेबाज भी बताया। कार्यकर्ता सम्मेलन में सतपाल सांगवान ने कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव में मैं या फिर मेरे परिवार का कोई भी सदस्य चुनाव लड़ेगा, इसका फैसला हल्के की जनता से रायशुमारी करते हुए लिया जाएगा। चरखी दादरी में पूर्व मंत्री सतपाल सांगवान द्वारा करीब दो एकड़ में बने पंडाल में कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित किया। साथ ही कार्यकर्ता सम्मेलन को लेकर कांग्रेस व भाजपा पार्टियों के अलावा कई अन्य राजनीतिक लोगों की नजरें भी रही। हरियाणा के सिरसा पहुंचे कांग्रेस नेता एवं राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने रविवार को भाजपा जजपा गठबंधन पर करारा वार किया। निजी कंपनी में पिचहत्तर फीसदी नौकरी के कानून के हाईकोर्ट द्वारा रद्द करने पर उन्होंने कहा कि इसमें सरकार ने जानबूझकर खामियां छोड़ी थी। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि कांग्रेस 17 दिसंबर को सिरसा में किसान मजदूर आक्रोश रैली करने जा रही है। कांग्रेस किसानी और जवान बचाने की लड़ाई को लेकर आगे जाने का काम करेगी। जेजेपी की चाबी खराब हो चुकी है, इससे कहीं भी कोई भी ताला खुलने वाला नहीं है। जेजेपी अब स्वतंत्र है और यह राजस्थान के अलावा दक्षिण भारत व अमेरिका में भी चुनाव लड़ सकती है। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि इस पार्टी ने मतदाता से लेकर खिलाड़ियों, बुजुर्ग व युवाओं सभी को धोखा दिया है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी की तरफ से ग्रुप सी के बत्तीस हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाई जा रही है। आयोग की तरफ से नौ ग्रुपों के ग्यारह हजार नौ सौ नब्बे पदों के लिए लिखित परीक्षा लेने की मंजूरी के लिए अब पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के लिए अर्जी तैयार कर ली गई है। इसी के साथ कमीशन ने हाईकोर्ट में उन्नीस दिसंबर की सुनवाई जल्द करने की भी गुहार लगाई है। बता दें कि आयोग की इस अर्जी को अगले हफ्ते दायर किया जाएगा। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि आयोग को आशा है कि इन नौ ग्रुपों के पेपर लेने और तीन ग्रुपों के लिए स्किल टेस्ट लेने की आज्ञा मिल जाएगी। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और एनसीआर क्षेत्र में हवा की गुणवत्ता में सुधार होने पर ग्रेडेड रिस्पांस सिस्टम यानी ग्रैप के चौथे चरण की पाबंदियों को हटा दिया गया है। ऐसे में अब सार्वजनिक प्रोजेक्ट के निर्माण कार्य शुरू होने के साथ ही ट्रकों और फोर व्हीकल कॉमर्शियल वाहनों की एंट्री पर लगी रोक को भी हटा दिया गया है। हालांकि ग्रैप के तीसरे चरण की पाबंदियां अभी भी जारी रहेंगी। इस दौरान गैर जरूरी निर्माण कार्य, खनन, पत्थर तोड़ने का काम और डीजल संचालित जनरेटर पर प्रतिबंध जारी रहेगा। वहीं दिल्ली एनसीआर क्षेत्र की आबो हवा में सुधार के बाद सोमवार यानी आज से दिल्ली के सभी पहली से लेकर बारहवीं तक के सरकारी और निजी स्कूलों को खोलने का आदेश जारी कर दिया है। आदेश के मुताबिक 20 नवंबर यानी आज से दिल्ली के सभी स्कूल खुल जाएंगे। बता दें कि 9 नवंबर से 18 नवंबर तक विंटर ब्रेक के तहत सभी स्कूल बंद कर दिए गए थे। हरियाणा के महेंद्रगढ़ में यादव धर्मशाला में अहिर रेजिमेंट मोर्चा की टीम ने मीटिंग करके 26 नवंबर को दिल्ली के रामलीला मैदान में होने वाली महारैली का न्योता दिया। इनका गुरुग्राम की खेड़की दौला में टोल प्लाजा के नजदीक धरना चल रहा है। एक्स पैरामिलिट्री संगठन के प्रधान गजराज यादव, डॉक्टर भूप सिंह यादव व अन्य वक्ताओं ने बताया कि अहिर रेजिमेंट का गठन सरकार को जल्द से जल्द करना चाहिए। यह इस देश की सबसे बड़ी आबादी की सबसे पुरानी और बड़ी मांग है। भारत सरकार व रक्षा मंत्रालय पहले से बनी हुई रेजिमेंटों के आधार पर कोई भी मापदंड तय कर ले, चाहे वह शहादत का हो या फिर चाहे शौर्य पुरस्कारों का हो, उसके ऊपर इस समाज के जांबाज पूर्णतः खरे उतरते हैं। उन्होंने कहा कि पता नहीं सरकार अहीरों को सम्मान देने में क्यों विलंब कर रही है। उन्होंने कहा है कि छब्बीस नवंबर को दिल्ली के रामलीला मैदान में देश की यादव समाज का एक बहुत बड़ा जनसैलाब इकट्ठा होगा। इसमें महेंद्रगढ़ क्षेत्रवासियों की बहुत बड़ी हाजिरी होगी। हरियाणा की मनोहर सरकार फसल विविधीकरण को बढ़ावा देने के लिए किसानों को लगातार प्रोत्साहित कर रही है। इसी कड़ी में कृषि विभाग की ओर से गेहूं की फसल में पॉपुलर लगाने की योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत किसानों को प्रति एकड़ दो हजार रूपए की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। शुरुआती चरण में कृषि विभाग द्वारा राज्य के बारह जिलों में इस योजना को लागू किया गया है। इस योजना के तहत बारह जिलों यानी कि अम्बाला, फतेहाबाद, हिसार, कैथल, करनाल, कुरुक्षेत्र, जींद, पानीपत, रोहतक, सिरसा, सोनीपत व यमुनानगर जिले को शामिल किया गया है। इसका लाभ उठाने के लिए इच्छुक किसान agro dot Haryana dot G O V dot in की वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। बता दें कि गेहूं की फसल के साथ पॉपुलर लगाकर किसान डबल मुनाफा कमा सकते हैं। वहीं पॉपुलर लगाने से पर्यावरण संरक्षण को भी बढ़ावा मिलता है। वैसे किसान साथी पॉपुलर की पौध वन विभाग की नर्सरी से मात्र दस रुपए प्रति पौध के हिसाब से खरीद सकते हैं। आजकल पॉपुलर की लकड़ी बारह सौ रुपए से लेकर चौदह सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से बाजार में बिक रही है। गृह विभाग की तरफ से हरियाणा पुलिस भर्ती नियम संशोधन के लिए मंत्रिमंडल से मंजूरी मांगी गई थी और अब मंत्रिमंडल की तरफ से इस पर मंजूरी दे दी गई है। उम्मीद है कि ये संशोधित नियम अगले हफ्ते तक अधिसूचित हो जाएंगे। हालांकि हरियाणा एसएससी नियमों में भर्ती प्रक्रिया में लिखित परीक्षा यानी पीएमटी और पीएसटी के बीच आयोजित करवाना चाहता था, लेकिन पुलिस महानिदेशक और गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव टीवीएसएन प्रसाद का मत था कि सीईटी की वजह से लिखित परीक्षा में चार गुना उम्मीदवार बुलाए जाने हैं, इसलिए लिखित परीक्षा सबसे अंत में करवाई जाए। वहीं पीएसटी और पीएमटी लिखित परीक्षा से पहले हो जाए ताकि जितने भी पदों के लिए विज्ञापन जारी हो उन सभी पर एक साथ चयन हो जाए। गृह विभाग की ओर से सिपाही और सब इंस्पेक्टर भर्ती के लिए जो नियम संशोधित किए जा रहे हैं वे आईआरबी समेत स्पेशल भर्ती में लागू नहीं किए जाएंगे। संशोधित नियमों के अनुसार सिपाही के सभी खाली पदों पर सीधी भर्ती होगी, जबकि सब इंस्पेक्टर के पचास फीसदी पदों पर सीधी भर्ती की जाएगी। सिपाही के लिए बारहवीं शैक्षणिक योग्यता होगी, जबकि सब इंस्पेक्टर के लिए योग्यता स्नातक पास होगी। भर्ती के लिए सीईटी पास होना अनिवार्य रहने वाला है। वैसे सिपाही और सब इंस्पेक्टर की सीधी भर्ती में तीन फीसदी पद खेल नीति के अनुसार स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भरे जाएंगे। गौरतलब है कि पुलिस पुरुष सिपाही के पांच हजार और महिला सिपाही के एक हजार पदों पर भर्ती की जानी है। संशोधित नियमों के अनुसार पूरी भर्ती प्रक्रिया में पहले फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट यानी पीएसटी होगा, उसके बाद फिजिकल मेजरमेंट यानी पीएमटी होगा और उसके बाद नॉलेज टेस्ट यानी कि लिखित परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। हरियाणा के लिए एक गौरवमयी खबर सामने आ रही है। इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री चेन्नई के साथ ही अब हरियाणा के सोनीपत में स्थित रेल कोच नवीनीकरण कारखाने में भी स्लीपर वंदे भारत ट्रेन तैयार की जाएगी। इस कारखाने में super premium Vande Bharat sleeper ट्रेनों का निर्माण किया जाएगा। सोनीपत में स्थित इस रेल कारखाने में विदेशों में संचालित बेहद सुपर ट्रेन जैसी अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस वंदे भारत ट्रेन सेट बनाए जाएंगे। बता दें कि हाल ही में भारतीय रेलवे ने नई ट्रेन का डिजाइन फाइनल किया है, जिसमें भारी डिजाइन हवाई जहाज की तरह है और अंदर सर्वश्रेष्ठ श्रेणी का इंटीरियर दिया जाएगा। अभी सोनीपत में भारतीय रेल के लिए टॉयलेट्स, रेल के पहिए, पटरी आदि सामान बनाया जा रहा है।
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के प्रगति मैदान में चल रहे बयालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 यानी डबल I T F यानी ट्रेड फेयर में रविवार से आमजन के लिए एंट्री शुरू हो गई है। इस बार ट्रेड फेयर में ज्यादा से ज्यादा लोगों के पहुंचने की दो बड़ी वजह सामने आ रही हैं। पहली, इस बार व्यापार मेले का आयोजन एक दशमलव दो शून्य लाख वर्ग मीटर क्षेत्रफल में हो रहा है, जिसमें देश दुनिया के सभी प्रमुख ब्रांड से लेकर राज्य के हस्तशिल्प और कला से जुड़े उत्पादों की भरमार रहेगी। दूसरी वजह, लोगों में प्रगति मैदान की भव्य स्वरूप को देखने की उत्सुकता बनी हुई है, क्योंकि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन को लेकर की गई तैयारियों के चलते प्रगति मैदान के अंदर की तस्वीर बदल गई है। एंट्री टाइम की बात करें तो सुबह 10 बजे से लेकर शाम साढ़े पांच बजे तक रहेगा। प्रगति मैदान के अंदर ही पार्किंग व्यवस्था की गई है। लोग भैरव गेट मार्ग नंबर एक के सामने भूमिगत पार्किंग के लिए एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पार्किंग के लिए चौबीस घंटे की फीस सौ रुपए प्रति वाहन रहेगी। सुप्रीम कोर्ट व नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी की सख्ती के बाद पराली जलाने के मुद्दे पर पंजाब हरियाणा सरकार की तरफ से लिए गए फैसलों के खिलाफ किसान लामबंद होने की तैयारी में है। पंजाब और हरियाणा में किसानों ने डीसी कार्यालय को घेरने का ऐलान किया है। वहीं घोषणा कर दिया है कि किसान पराली जलाने पर किए गए फाइन को नहीं दें, इस फरमान को वापस करवाया जाएगा। दरअसल पंजाब में सख्ती करते हुए चार सौ के करीब किसानों पर एफआईआर दर्ज की जा चुकी है, जिसके खिलाफ अब किसान संगठन इकट्ठे हो गए हैं और ऐलान कर दिया है कि सोमवार यानी आज बीस नवंबर को पंजाब और हरियाणा के सभी डीसी कार्यालयों का घेराव किया जाएगा। किसान संगठनों ने भी सभी किसानों को अपील की है कि अगर उन्होंने पराली जलाने पर फाइन किया जाता है तो उसे ना दिया जाए। अगर किसानों पर दर्ज एफआईआर रद्द ना की गई तो किसान अपने प्रदर्शन को और तेज कर देंगे। किसान नेता सरवण सिंह पंधेर ने आरोप लगाया कि लोगों के सामने गलत धारणा लाई जा रही है, जिसमें कहा गया है कि दिल्ली में प्रदूषण किसानों की पराली जलाने से बढ़ रहा है, लेकिन खुद सरकारी आंकड़े बताते हैं कि प्रदूषण के बढ़ने में इक्यावन प्रतिशत योगदान इंडस्ट्री का है। फिर किसानों को ही निशाना क्यों बनाया जा रहा है? भारत को वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल में छह विकेट से करारी हार का सामना करना पड़ा है। रविवार को ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार वनडे वर्ल्ड कप का खिताब जीता। इस हार ने भारतीय फैंस को 2003 वर्ल्ड कप फाइनल की याद दिला दी। 20 साल पहले कंगारुओं ने हमें जोहान्सबर्ग में 125 रन से हराया था। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में टीम इंडिया टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 240 रन पर ऑल आउट हो गई। दो सौ इकतालीस रन का टारगेट ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों ने तैंतालीस ओवर में चार विकेट खोकर हासिल कर लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम को वर्ल्ड कप जीतने पर बधाई दी। साथ ही उन्होंने कहा कि टीम इंडिया ने बहुत अच्छे जज्बे के साथ खेला, हम आज और हमेशा आपके साथ खड़े हैं। उधर राहुल गांधी ने टीम इंडिया से कहा कि आप जीते या फिर हारे, हम हर तरह से प्यार करते हैं और अगला वर्ल्ड कप हम ही जीतेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि हमारी टीम पूरे विश्व कप में शानदार खेली और यादगार प्रदर्शन किया। सच्ची खेल भावना में जीत और असफलताओं दोनों से मजबूत होकर उभरना चाहिए। मुझे पूरा भरोसा है कि आप और भी मजबूत बनकर उभरेंगे। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी टीम ऑस्ट्रेलिया को बधाई दी। साथ ही उन्होंने कहा कि भारत ने अच्छा खेला और दिल जीत लिया। आपकी प्रतिभा और खेल भावना मैच में दिखाई दी। पूरे विश्व कप में आपके उल्लेखनीय प्रदर्शन पर प्रत्येक भारतीय को गर्व है। हम सदैव आपका उत्साहवर्धन करेंगे और आपकी उपलब्धियों को संजोकर रखेंगे।
होंडा ने हाल ही में इंडियन मार्केट में अपनी नई बाइक होंडा सीबी 350 को लॉन्च किया है। कंपनी की तरफ से इस बाइक को दो वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। पहला इसका बेस मॉडल है तो दूसरा इसका प्रो मॉडल है। दोनों ही वेरिएंट की कीमत कंपनी की तरफ से अलग अलग निर्धारित की गई है। अगर फीचर्स के लिहाज से देखा जाए तो बाकी कंपनियों की तुलना में यह कंपनी आपको शानदार फीचर्स वाली बाइक काफी कम कीमत के अंदर दे रही है। इस गाड़ी के मार्केट में आने के बाद इसका सीधा मुकाबला रॉयल इनफील्ड साढ़े तीन सौ सीसी के साथ होने वाला है। अगर इसके बेस मॉडल की कीमत की बात करें तो यह एक लाख निन्यानवे हजार आठ सौ निन्यानवे रुपए है और इसके प्रो मॉडल की कीमत दो लाख सत्रह हजार नौ सौ रुपए रखी गई है। इंडिया में इस बाइक की डिलीवरी होना शुरू हो चुकी है। आप होंडा डीलरशिप के माध्यम से होंडा सीबी साढ़े तीन सौ सीसी बाइक को बुक कर सकते हैं। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।